नमस्कार दोस्तों, अभी तक के इतिहास में अगर आप देखेंगे तो किसी भी indian army chief के द्वारा गल्फ कंट्रीज के अंदर विजिट नहीं किया गया था, लेकिन पहली बार जो हमारे जनरल हैं mm naravane, वो यहां पर विजिट कर रहे हैं गल्फ कंट्रीज को। ऑलरेडी ये विजिट जारी है और प्रॉब्ली ये आज आखिरी डेट है। आप यहां पर न्यूज में देख सकते हो, India army chief embarks on historic trip to UAE Saudi Arabia. तो इसकी महत्वता क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, जब इसके ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आएगा तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन इसके पहले थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि इसकी इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस क्यों है, किस तरह से जो टाइज हैं बाकी के गल्फ कंट्रीज के साथ वो हमारा और ज्यादा बेहतर हो सकता है, और जो इंटरेस्ट है भारत का जियोपॉलिटिक्स को देखते हुए उसमें किस तरह से ये विजिट मदद करने वाला है, तो काफी कुछ जानेंगे दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो Indian army chief Manoj Mukund Naravane, इन्होंने एक हिस्टोरिक सिक्स डे विजिट किया है, that is from ninth of December to fourteenth of December. तो जैसा कि मैं आपसे बता रहा था, आज ये लगभग आखिरी डेट है और यहां पर दो कंट्रीज विजिट किया गया है हमारे army chief के द्वारा। एक है आपका यूएई, दूसरा है सऊदी अरब। आप यहां पर मैप में देख सकते हो, ये आपका मिडिल ईस्ट का पूरा मैप और यहां पर आपको दिखेगा यूएई और यहां पर काफी बड़ा देश है सऊदी अरबिया। और जाहिर सी बात है यहां पर दोनों देश की जो बाउंड्री है वो भी शेयर होती है। और यहां पर आपको पता होगा यह है आपका स्ट्रेट ऑफ होर्मुज। तो ये जो पर्टिकुलर विजिट है दोस्तों, ये किसी army chief के द्वारा, मिलिट्री हेड के द्वारा पहली बार किया जा रहा है। इसकी इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है दोस्तों? क्योंकि यहां पर जो ऑलरेडी भारत के द्वारा पिछले कुछ वर्षों से गल्फ कंट्रीज के अंदर एग्रेसिव डिप्लोमेसी अपनाई जा रही है, ज्यादा से ज्यादा यहां पर जो रिलेशन है बाकी के देशों के साथ वो क्लोज आ रहा है, मुस्लिम वर्ल्ड के साथ क्लोज आ रहा है, इसलिए ये और भी ज्यादा बूस्ट देने वाला है। अगर आपको याद हो पिछले साल अक्टूबर के महीने में 2019 अक्टूबर में भारत और सऊदी अरब ने अनाउंस किया था ज्वाइंट नवल ड्रिल्स और फाइनली चलकर मार्च 2020 में यह कंडक्ट भी कराया गया। 2018 में अगर आपको याद हो मार्च के महीने में तो भारत और यूएई के बीच में यहां पर एक नवल एक्सरसाइज कंडक्ट कराया गया था जिसका नाम था गल्फ स्टार वन। तो ध्यान रखिएगा आपके एग्जाम में आ सकता है गल्फ स्टार वन ये कौन से देश के साथ जो नवल एक्सरसाइज है वो कंडक्ट कराया गया था, क्योंकि ये पूरा न्यूज अभी चल रहा है करंट में, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। अब यहां पर ये जो, जो विजिट है ऑब्वियस सी बात है army chief के द्वारा किया जा रहा है, तो इसकी डिफेंस कॉपरेशन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यहां पर जो अलग-अलग एवेन्यूज हैं डिफेंस कॉपरेशन से रिलेटेड वो काफी तेजी से खुल सकते हैं। जैसे कि यहां पर फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो ज्वाइंट एक्सरसाइज हो गया यूएई, सऊदी अरब और भारत के बीच में, या फिर जो ट्रेनिंग हो गई यहां पर अलग-अलग फोर्सेस के लिए, लैंड वॉरफेयर के लिए, यहां पर स्पेसिफिकली अगर हम बात करें काउंटर टेररिज्म के लिए, ये सारे चीजों में जो डिफेंस कॉपरेशन है वो काफी तेजी से बढ़ सकता है। और ये स्पेशली इंपॉर्टेंट अभी इसलिए हो जाता है दोस्तों क्योंकि आपको याद होगा अब्राहम अकॉर्ड यहां पर साइन किया गया है यूएई, बहरीन और इजराइल के बीच में, जहां पर यूएस ने काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। क्योंकि आपको पता होगा काफी समय से भारत और इजराइल के रिलेशंस काफी अच्छे हैं। जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर ये इजराइल है, तो भारत इजराइल के रिलेशन अच्छे हैं, लेकिन बाकी के जो मुस्लिम कंट्रीज हैं यहां पर उनका रिलेशन इजराइल के साथ बेहतर नहीं था। लेकिन धीरे धीरे अब्राहम अकॉर्ड हो गया, बाकी के जो देश जिस तरह से रिकॉग्नाइज कर रहे हैं इजराइल को, तो यहां पर इसमें जो भारत का रोल है वो भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहां पर एक तरह से पुश मिलेगा आप कह सकते हो अब्राहम अकॉर्ड की वजह से। और अभी तक का अगर आप कॉपरेशन देखेंगे डिफेंस के अंदर, अभी ये जो ट्रिप हो रहा है उसके पहले, तो ज्यादातर आपको नेवी के कॉपरेशन में ही देखने को मिलेगा। यहां पर 2017, 18, 19 में अलग अलग प्रकार के एक्सरसाइजेस कंडक्ट कराए गए थे। 2015 में इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, जो हमारे इंडियन एयरफोर्स चीफ हैं अरूप राहा, उन्होंने भी विजिट किया था यूएई और ओमान। और 2016 में तो यूएई के साथ हमारा एक बायलैटरल एक्सरसाइज कंडक्ट कराया गया था एयरफोर्स का। तो इस तरह से चीजें डेवलप हो रही हैं। थोड़ा सा मैं अगर आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी यहां पर बताना चाहता हूं। देखिए, अगर यहां पर डिफेंस कॉपरेशन और दोनों देशों के बीच में अगर ज्यादा कॉपरेशन करना है तो हमें स्क्रैच से स्टार्ट करना होगा। हिस्टोरिकली ऐसा नहीं है कि हमारा कोई बहुत ज्यादा कॉपरेशन होता था, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम पूरी तरह से एब्सेंट थे। 1958 से लेकर 1989 के बीच में अगर आप गल्फ कंट्रीज और भारत का रिलेशन देखेंगे तो ज्यादातर हमारा जो इराक है, इराक के साथ काफी बेहतर रिलेशन होता था, क्योंकि भारत यहां पर इराकी जो एयरफोर्स हैं उनको ट्रेनिंग देता था। रिसेंटली आपने जो पूरा आईसिस का रीजन सुना होगा, वहां पर टिक्रिट, ये जो इराक के अंदर रीजन है, शहर है, उसकी काफी चर्चा हुई थी। तो यहां पर हम ट्रेनिंग देते थे इराकी एयरफोर्स को, और स्पेशली ये मिग एयरक्राफ्ट वेरिएंट के थ्रू दिया जाता था, जो कि हम आज भी इसको यूज कर रहे हैं। ऑल्दो अगर आप देखोगे तो भारत और इराक के बीच में जो क्लोज रिलेशन था उसका मेन कारण था जो हमारा डिपेंडेंस है ऑयल सप्लाईज को लेकर, इसी की वजह से। और यहां पर सद्दाम हुसैन के साथ भी भारत और इराक के बीच में ज्यादा बेहतर रिलेशन था। ऑल्दो आपको पता है जिस तरह से प्रकरण हुआ 2003 में सद्दाम हुसैन को यहां पर मार भी दिया गया था। और इसके अलावा अगर आज की हम बात करें, ये तो पहले का रिलेशन हो गया, क्योंकि हम मजबूर थे एक तरह से, हमारे पास ऑयल की सप्लाईज बहुत ज्यादा सिक्योर नहीं थी। तो इन सभी चीजों को देखते हुए नेशनल इंटरेस्ट में यहां पर हम सबके साथ ज्यादा से ज्यादा, स्पेशली इराक के साथ बेहतर रिलेशन करने की कोशिश करते थे। लेकिन आज चीजें चेंज हो गई हैं। आज ये सारी चीजें अगर आप देखोगे तो यहीं तक सीमित नहीं है। आज भारत जो है इकोनॉमिक पावर है एशिया के अंदर, और सिर्फ हम आज ले, चीप लेबर मार्केट के लिए नहीं, सिर्फ ऑयल के लिए नहीं, बाकी चीजों के लिए हम बेहतर कॉपरेशन कर सकते हैं। क्योंकि आपको पता है कि काफी सारे जो लेबर हैं वो भारत से जाते हैं, गल्फ कंट्रीज में काम करते हैं, ऑयल भी हम वहां से मंगाते हैं, तो हम डिपेंडेंट हैं। लेकिन अगर आज आप आज का कॉन्टेक्स्ट देखोगे तो चीजें चेंज हो गई हैं। कई सारे ग्लोबल पॉलिटी हैं यहां पर जिसको हमें ध्यान में रखना है, क्योंकि भारत आज के डेट में कई चीजें ऑफर करता है गल्फ कंट्रीज को। जैसे कि हम डिफेंस टेक्नोलॉजी की बात करें, धीरे धीरे हम यहां पर आत्मनिर्भर बनने की कोशिश कर रहे हैं डिफेंस टेक्नोलॉजी और कॉपरेशन के मामले में। यहां पर अलग अलग प्रकार की जो टेक्नोलॉजी इकोसिस्टम।
है वो भी हम गल्फ कंट्रीज को प्रोवाइड कर सकते हैं। इनफैक्ट यहां पर सऊदी अरब आपको याद होगा तो पिछले दो तीन सालों से जो मोहम्मद बिन सलमान है, जो अगले किंग होंगे यहां पर सऊदी अरब के, उनका अगर आप देखोगे तो वो लगातार अपने इकोनॉमी को सिर्फ ऑयल के ऊपर बेस्ड नहीं रखना चाहते, अपनी इकोनॉमी को डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं। तो सऊदी अरब भी चाहता है कि भारत के साथ एक बेटर रिलेशन हो। और स्पेशली यहां पर एक और मैं आपको एग्जांपल बताना चाहता हूं कि किस तरह से भारत सऊदी अरब और यूएई के बीच में बेटर रिलेशन हो सकता है, क्योंकि यहां पर जो यूएई हो गया, सऊदी अरब है, वो पूरी तरह से यूएस के ऊपर अब डिपेंडेंट नहीं होना चाहते। रिसेंटली मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो यहां पर यूएई खरीदना चाहता था यूएस का ये पर्टिकुलर ड्रोन जिसका नाम है एम क्यू नाइन रेपर ड्रोन्स, लेकिन यहां पर यूएस ने मना कर दिया यूएई को देने से। तो यूएई ने क्या किया, वो चाइना की तरफ थोड़ा सा डाइवर्सिफाई हो गया और यहां पर उसने चाइना से जो ड्रोन है वो यहां पर खरीद लिया। तो ये सारी चीजें हमें देखने को मिल रही हैं। तो कहीं ना कहीं यूएई, सऊदी अरब वो पूरी तरह से अब रिलायंस नहीं होना चाहते अपने सिक्योरिटी पर्पस के लिए यूएस के ऊपर, यहां पर बाकी देशों के साथ भी बेटर कॉपरेशन चाहते हैं। तो भारत एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है उनके लिए। और इसी बीच ये जो हमने विजिट करवाई है हमारे army chief की, mm naravane साहब की, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि यहां पर बात चल रही है कि जो ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम है जो कि भारत और रशिया के द्वारा ज्वाइंटली बनाया गया है, वो काफी बड़ा पोटेंशियल सेल माना जा सकता है। यहां पर बायर बन सकता है सऊदी अरब और जो यूएई है, क्योंकि रिसेंटली उन्होंने यहां पर इंटरेस्ट दिखाया था। और सिर्फ ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम नहीं, इसके अलावा यहां पर एक तैयार किया जा रहा है A T A G S, that is advanced towered artillery gun system, ये सारी चीजें। और इसके अलावा भी इसी तरह के सिमिलर प्रोजेक्ट्स हैं जो कि कंसिडर किए जा रहे हैं एक्सपोर्ट करने के लिए, और गल्फ कंट्री काफी लुक्रेटिव मार्केट हो सकता है। इनफैक्ट अगर आपको याद हो, कल ही मैंने रात को एक वीडियो बनाया था रिगार्डिंग जो तेजस एयरक्राफ्ट है, ट्रेनिंग पर्पस के लिए ये हम बेच रहे हैं आपका इसको यूएस को। यहाँ पर अभी हमने ऑफर किया है, लेट्स सी कि क्या वो एक्चुअल में डील साइन होती है कि नहीं। बट अगर यहाँ पर यूएस के साथ थोड़ा सा सक्सेस मिल जाता है तेजस को लेकर, तो यहाँ पर ये भी हम बेच सकते हैं गल्फ कंट्रीज को, जो इंडिजिनियसली डेवलप्ड जो हमारा तेजस है। इसके अलावा यहाँ पर मैं आपको बता दूं तो एक और चीज हम कर सकते हैं गल्फ कंट्रीज के साथ कि यहां पर जो वेपन सिस्टम है उसको हम डेवलप कर सकते हैं। रिसेंटली आपको पता है सिपरी की एक रिपोर्ट आई थी जहां पर मैंने आपको बताया था यूएई की कंपनी है एज, वो यहां पर टॉप 25 मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में आ गई है पूरे विश्व में जो वेपन डिफेंस सिस्टम डेवलप करती है। तो यहां पर यूएई के साथ मिलकर, सऊदी अरब के साथ मिलकर भारत जो है वो एक ज्वाइंट प्रोग्राम स्टार्ट कर सकता है वेपन्स डेवलप करने के लिए, और यहां पर पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों इसके अंदर शामिल हो सकते हैं। और सिर्फ अपने पर्पस के लिए नहीं, एक्सपोर्ट के पर्पस के लिए भी हम इस तरह के वेपन्स जो हैं वो आपस में मिलकर डेवलप कर सकते हैं। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि यूएई और सऊदी, सऊदी अरब के साथ ऑलरेडी हमारा इस तरह का कुछ मॉडल चल रहा है, जैसे एनर्जी सिक्योरिटी को लेकर। आपको पता है कि भारत के अंदर कई प्रकार के जो ऑयल रिफाइनरीज हैं वो यहां पर खोलने की कोशिश की जा रही है सऊदी अरब के द्वारा। तो जब हम एनर्जी सिक्योरिटी में कोऑपरेशन कर सकते हैं तो यहां पर जो डिफेंस सिक्योरिटी है उसके ऊपर भी किया जा सकता है। और सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा मैं आपको बताऊं जियोपॉलिटिकल रीजन भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है ये विजिट में, क्योंकि आपको पता होगा कि पिछले कुछ समय से जो सऊदी अरब और पाकिस्तान के बीच में कड़वाहट आई है, जो लॉन्ग टर्म पार्टनर बना हुआ था पाकिस्तान काफी समय से सऊदी अरब का, जिसका काफी ज्यादा फायदा उठाया जाता था पाकिस्तान के द्वारा, लेकिन रिसेंटली जब मोहम्मद बिन सलमान जब से यहां पर थोड़ा लाइमलाइट में आए हैं तो रिलेशन कोई बहुत बेहतर नहीं दिख रहा है। और इसी को देखते हुए यहां पर भारत चाहता है कि जो अपना क्लोजनेस है सऊदी अरब और यूएई के साथ, बाकी के मुस्लिम कंट्रीज के साथ, वो उसको सक्सेसफुली यूज करे। कश्मीर का जो मुद्दा लगातार पहले इतना ज्यादा उठाया जाता था, अब शायद वो पाकिस्तान नहीं कर पाएगा। और इसका एग्जाम्पल हमने जो ओआईसी की मीटिंग हुई थी रिसेंटली उसमें भी हमें देखने को मिला है। और 2019 में तो यहां पर मैं आपको बता दूं कि मोहम्मद बिन सलमान को हमने भारत में होस्ट भी किया था और पहली बार इस तरह का किसी गल्फ कंट्रीज के लीडर को यहां पर हेड ऑफ द स्टेट का दर्जा हमने उस तरह से स्वागत किया था। और उस समय अगर आपको याद हो 2019 में यहां पर जमल, जमाल खशोगी का पूरा मामला चल रहा था, जहां पर इल्जाम लगाया गया कि एमबीएस ने उनको मार दिया है। तो ये सारे बीच में जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो सऊदी अरब के प्रिंस को यहां पर वेलकम नहीं कर रहे थे, लेकिन इसी को, इस चैलेंज को हमने अपॉर्चुनिटी की तरह अपनाया और सऊदी अरब को अपने पास क्लोज रखने की कोशिश की। तो देखिए, हो सकता है कि मॉरली शायद ये इतना बेटर ना हो, यहां पर हमें अपोज करना चाहिए था, लेकिन जब नेशनल इंटरेस्ट की बात आती है हर कंट्री अपने अपने आप में चीजों को प्ले आउट करने की कोशिश करती है और कुछ ऐसा ही हमने करने को देखा। अब देखते हैं दोस्तों कि ये जो पूरा विजिट है वो किस तरह से सामने निकल कर आता है, लेकिन इसकी सिग्निफिकेंस और जो कॉपरेशन हम कर सकते हैं इस विजिट के थ्रू वो काफी इंपॉर्टेंट है। ये मैंने आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में बताने की कोशिश की। आई होप दोस्तों इसमें आपको कुछ जानने को मिला होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं। यहां पर आपको बताना है कि in which of the following Middle Eastern countries has the United States conducted armed intervention. कौन कौन से देश में यहां पर यूएस ने आर्म्ड इंटरवेंशन किया है, किसी प्रकार का युद्ध किया है या फिर उसमें शामिल हुआ है, कौन कौन से देश में किया है मिडिल ईस्ट, क्या आप मुझे बता सकते हो? इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.